नमस्कार, आप News4Nation देख रहे हैं। उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव का शंखनाद हो चुका है। उसके बाद से ही लगातार भाजपा और फिर samajvadi party के साथ साथ बहुजन समाज पार्टी के बीच आरोप प्रत्यारोप का दौर लगातार चालू है। आपको ये भी बता दें कि अखिलेश यादव की तरफ से भी लगातार भाजपा की ओर से और कटाक्ष किया जाता है और साथ ही साथ सीएम योगी भी लगातार अखिलेश यादव पर निशाना साध रहे हैं। मगर सबसे बड़ी खबर यही है कि आज सीएम योगी खुद गोरखपुर शहर की सीट से अपना नामांकन दाखिल करने के लिए गोरखपुर पहुंच चुके हैं। तो लगातार आप तस्वीरों में देख सकते हैं कि किस प्रकार सीएम योगी आदित्यनाथ हवन कर रहे हैं, पूजा पाठ कर रहे हैं और बीजेपी की जीत एक बार फिर से सुनिश्चित करने के लिए भगवान के दर पर पहुंचे हैं। आपको ये भी बता दें कि उनके नामांकन पत्र को दाखिल करने के लिए बीजेपी के कई दिग्गज नेता भी पहुंचने वाले हैं। एक और बात यह भी है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र modi भी आज दूसरी बार उत्तर प्रदेश में वर्चुअल रैली करेंगे, जहां पर वो लोगों को लगातार इस बात से अवगत कराएंगे कि भाजपा सरकार में किस प्रकार से विकास के पथ पर आगे बढ़ाया गया है उत्तर प्रदेश को। देखिए हमारी इस रिपोर्ट में कि आखिर आज का दिन किस प्रकार से मेगा ब्लास्टर होने वाला है उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनावों को लेकर। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री और गोरखपुर शहरी विधानसभा क्षेत्र से भारतीय जनता पार्टी के प्रत्याशी योगी आदित्यनाथ आज अपना नामांकन दाखिल करेंगे। वहीं नामांकन दाखिल करने से पहले सीएम योगी आदित्यनाथ ने गोरखनाथ मंदिर में पूजा अर्चना की। सीएम योगी ने गोरखनाथ मंदिर में रुद्राभिषेक और हवन पूजा किया। आज सुबह सीएम योगी आदित्यनाथ ने गोरखपुर मंदिर की पहली मंजिल पर स्थित शक्ति मंदिर में पूजा अर्चना कर भगवान शंकर का रुद्राभिषेक और हवन किया। इसके बाद सीएम योगी गुरु गोरखनाथ की पूजा कर ब्रह्मलीन महंत दिग्विजय नाथ और ब्रह्मलीन महंत अवैद्यनाथ की मूर्तियों पर आशीर्वाद लिया। नामांकन में केंद्रीय मंत्री अमित शाह भी सीएम योगी के साथ मौजूद रहेंगे और नामांकन करने के बाद वह भी गोरखनाथ मंदिर पहुंचकर दर्शन करेंगे। नामांकन करने के बाद सीएम योगी और अमित शाह बीजेपी के नेताओं के साथ एक जनसभा को भी संबोधित करने वाले हैं। कोरोना प्रोटोकॉल के कारण इस जनसभा में महज 1000 लोग ही एकत्रित हो सकेंगे, लेकिन बीजेपी ने इसका लाइव प्रसारण शहर के विभिन्न इलाकों में करने की व्यवस्था की है। गौरतलब है कि बीजेपी ने 15 जनवरी को योगी आदित्यनाथ को विधानसभा चुनाव के लिए गोरखपुर शहरी निर्वाचन क्षेत्र से प्रत्याशी बनाया था। सीएम योगी नामांकन के दौरान एटीएस के सुरक्षा घेरे में रहेंगे। वहीं केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के गोरखपुर पहुंचने पर सुरक्षा व्यवस्था मजबूत की गई है। अमित शाह भी सीएम योगी आदित्यनाथ के साथ नामांकन करने के लिए कलेक्ट्रेट जाने वाले हैं। तो आज का दिन उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनावों को लेकर काफी गर्म रहने वाला है, क्योंकि सीएम योगी आदित्यनाथ खुद गोरखपुर शहरी सीट से नामांकन दाखिल करने वाले हैं। उनके साथ केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह भी मौजूद रहेंगे। वहीं आपको ये भी बता दें कि आज उत्तर प्रदेश में प्रधानमंत्री नरेंद्र modi की दूसरी वर्चुअल रैली है, जिसका संबोधन वह दिल्ली में बैठकर तो करेंगे, मगर इसका लाइव प्रसारण बीजेपी लगातार तमाम शहरों में करने वाली उत्तर प्रदेश के। यह भी देखने वाली बात है कि आज सीएम योगी एटीएस की सुरक्षा घेरे में रहने वाले हैं। वैसे तो उन्हें सीएम के लिए जो सुरक्षा मुहैया कराई जाती है उसी घेरे में रहते हैं, मगर आज सीएम योगी आदित्यनाथ एटीएस घेरे में रहने वाले हैं। जब नामांकन खत्म करने के बाद एक बार फिर से CM Yogi Adityanath अमित शाह के साथ गोरखपुर के मंदिर जाने वाले हैं और वहां से भगवान का आशीर्वाद लेंगे ताकि एक बार फिर से भाजपा अपनी सरकार उत्तर प्रदेश में बना दे। बहरहाल आपको बता दें कि samajvadi party अध्यक्ष अखिलेश यादव भी इस बार पहली बार विधानसभा चुनाव में उतर रहे हैं, जब वह मैनपुरी की करहल सीट से उम्मीदवार बने हैं samajvadi party की ओर से। लगातार उनकी ओर से भी कहा जा रहा है कि इस बार भाजपा को रोकने के लिए samajvadi party पूरी तरह से अग्रसर है। लगातार खबरों में बने रहने के लिए आप देखते रहिए News4Nation. नमस्कार।